नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। सभी कृषि पर्यवेक्षक साथियों को ये ध्यान है कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड जो हम पहले ऑफलाइन लिया करते थे, उनका अब मोबाइल ऐप के माध्यम से लिया जाना प्रस्तावित है। इस हेतु कृषि विभाग में जॉइंट डायरेक्टर लेवल पर आप सभी को आईडी एवं पासवर्ड जनरेट कर दिए गए हैं। अब इन आईडी पासवर्ड से किस तरह आप अपना मोबाइल ऐप लॉगिन करेंगे, कहाँ से हमें वो डाउनलोड करना है और किस तरह से हम इसकी प्रक्रिया देखेंगे, तो ये पूरी की पूरी प्रक्रिया के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को शेयर करें। हम इसको लिंक से भी जाकर हम इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, या आप soil health Card भी लिखेंगे प्ले स्टोर पे तो वहाँ से आपको इस आइकन का जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है ये ऐप आपको दिखेगा। इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। ये ऐप आप इंस्टॉल करोगे, 10 से 12 एम बी का ये ऐप है, बहुत छोटा ऐप है। Department of agriculture and welfare, farmer welfare की तरफ से ये बनाया हुआ है। इसको जैसे ही आप इंस्टॉल करोगे, इंस्टॉल करने के बाद इसको ओपन करना है और ओपन करने के बाद एक सिंपल इंटरफेस खुलेगी जिस पे आपको ये कुछ अपनी परमिशन मांगेगा जिनको आपको अलाउ करना है, और उनको अलाउ करने के बाद में एक इंटरफेस नहीं खुल के आएगी जिसमें आपको लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है। उस लॉगिन में आपको क्या करना है, आपको अपना स्टेट, जैसे हम राजस्थान से हैं तो राजस्थान सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपको इसका लेवल, यूज़र लेवल, एक है soil टेस्टिंग लैब लेवल और एक एजेंट लेवल। तो आप सुपरवाइज़र जो हैं एजेंट लेवल, और उसमें अपनी आईडी जो आपको जॉइंट ऑफिस से दी गई है और वहीं से आपको एक पासवर्ड भी जनरेट करके दिया गया है, तो वो आईडी और पासवर्ड अगर डाल के आपको लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे आपको एक नई इंटरफेस खुलेगी, क्योंकि अभी तक वहाँ से कोई अलॉटमेंट नहीं हुआ है, इसलिए unable to fetch allotment data please try again का मैसेज आ रहा है। लेकिन आप ऊपर देख सकते हैं कृषि पर्यवेक्षक का नाम आ जाएगा। उसके बाद में आपकी total assets allotted soil sample कितने हैं, फिर आपको टोटल कंप्लीट कितने हो चुके हैं टेस्ट, और टेस्ट चल कितने रहे हैं, वो सारा का सारा डाटा आपको ऊपर मिल जाएगा। फिर आपको फार्मर रजिस्ट्रेशन पे भी अगर जब आप ये सैंपल लेंगे तो फार्मर रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। तो ये रजिस्ट्रेशन में नाम और मोबाइल नंबर, आधार अनिवार्य होगा। बाकी जो भी डिटेल्स हैं वो जिला, उप जिला और आपका गांव, ये सारी की सारी आपको इसमें लिखनी होगी। और लिखने के बाद में जैसे आप सबमिट करेंगे तो वो फार्मर का रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद में दूसरा इसमें ऑप्शन दिया जाएगा।
दूसरा इसका ऑप्शन आ जाता आएगा आपका कि आपका अगर soil सैंपल हो रहा है तो वन रन टेस्ट में आएगा। फिर आप फार्मर का जब सैंपल कलेक्शन करने जाओगे तो आपको सर्च फार्मर में मोबाइल नंबर डाल के आगे सबमिट करना होगा तो वो आ जाएगा। फिर अगर जिसका आपने सैंपल ले रखा है वो किस लेवल पे है तो वो ट्रैक भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई समस्या भी आ रही है तो इसमें यूज़र मैनुअल दे रखा है, उस यूज़र से डाउनलोड करने से एक पीडीएफ डाउनलोड होगी और उस पीडीएफ में सारा का सारा और भी आपको समझ में नहीं आता है तो वो इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। उम्मीद करता हूँ साथियों ये जो इन्फॉर्मेशन है आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। मृदा स्वास्थ्य कार्ड जो अब मोबाइल एप से होने हैं उसमें आपको ईजी सारा प्रोसेस होगा। फिर भी यदि कोई दिक्कत आपको आती है तो उसको आप मैनुअल से देख के या अपने हायर अथॉरिटीज़ से संपर्क करके सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद।